यार shark tank का सीजन टू देख रहे हो क्या तुम लोग? दस बारह एपिसोड्स आ चुके हैं और मैंने भैया सारे देख लिए हैं। सीजन वन आया था तो ऐसे आपके साथ बैठ के बातें करी थी। सीजन टू आया है तो इसमें कुछ तीन अच्छी बातें लगी मुझे और तीन थोड़ी सी कम अच्छी बातें लगी। सेकंड चैनल है यहाँ पर ऐसी बातें चीजें आपसे होती रहती है। सबसे पहले अच्छी अच्छी बातें कर लेते हैं। पहली बात, बिजनेस is cool again. देखो स्टार्टअप और बिजनेस जैसी चीजें ना भारत के अंदर अभी भी एकदम नई चिड़िया का नाम है, क्योंकि अभी भी बातें कोई कितनी भी कर ले लेकिन घर वाले कहते हैं यार अगर सरकारी नौकरी लग जाए ना तो बड़े मजे आ जाएंगे। प्राइवेट भी कर रहे हो तो चलो ठीक है, नौकरी तो कर रहे हो, बिजनेस करोगे क्या? ये बात सुनकर लोगों के कान खड़े हो जाते हैं। ऐसा लगता है कि कोई पाप कर दिया है किसी ने कि भैया बिजनेस मतलब सबसे ज्यादा घाटे का सौदा, और अगर चल गया तो इसका मतलब ये बंदा कोई इलीगल काम कर रहा है, क्योंकि अच्छा काम करके बिजनेस में कोई पैसा कमा ले, ये कॉन्सेप्ट तो अभी भारत के लोगों के मन में बस ही नहीं पाया है। कोई सबसे बड़ा बिजनेसमैन देख लो, उसने दस वर्टिकल्स में काम किया होगा, लेकिन ये तो पक्का कोई इविल इंसान। और कोई इंसान अगर बिजनेस में लॉस खा जाए तो बस उसका एग्जाम्पल दे के पूरे घर, रिश्तेदार, नातेदार, मोहल्ले, पड़ोस सब लोग जिंदगी भर बताते रहेंगे भैया उन्होंने बिजनेस किया था, बहुत घाटा लग गया था, बड़ी गलत चीज होती है। लेकिन shark tank के जरिए कॉमन लोगों के मन में ये बात अब बैठ रही है कि नहीं यार, अलग-अलग वर्टिकल्स में, अलग-अलग सेक्टर में बहुत सारे लोग हैं जो छोटे-छोटे बिजनेसेस बना रहे हैं। हमने आपने नाम भी नहीं सुने, बट उसमें भी लाखों और करोड़ों रुपए का बिजनेस बन रहा है। और ये लाखों करोड़ों रुपए का बिजनेस जब मैं कहता हूं ना, यहाँ पैसे का मतलब ये है कि उतने वर्थ की उन्होंने वैल्यू प्रोवाइड करी होगी अपने कस्टमर्स को, तभी उनका बिजनेस बना है। तो ये बिजनेस एक नोबल प्रोफेशन की तरह दोबारा से लोगों के दिमाग में इंप्रिंट हो रहा है और ये shark tank की मेरे हिसाब से सबसे बड़ी अचीवमेंट है। दूसरी अच्छी चीज जो स्पेसिफिकली सीजन टू में मैंने देखी वो ये है कि क्लटर अब नहीं हो रहा है। क्लटर का मतलब क्या? ऊल जलूल फालतू की चीजें जो भर दी जाती हैं। पहले सीजन में ना मुझे याद है एक इंसान आया था जो कह रहा था आपकी नाभि कैसे बड़ी करें उसकी मैं विधि बताऊंगा। एक आए थे भाई साहब, वो कह रहे थे कि आपका दिमाग ग्रो कर देंगे तो आप कलर्स को सूंघ के पहचान लोगे। एक बार को मन में आने लगता है भैया मैं देख क्यों रहा हूं और मैं देख क्या रहा हूं। मतलब shark tank जैसा प्लेटफॉर्म है, बिजनेस डिस्कस हो रहा है, एस के यू क्या होते हैं ये बताया जा रहा है, प्रॉफिट मार्जिन क्या होता है बताया, उसके बीच में कोई कह रहा है नाभि बड़ी कर दूंगा जी मैं आपकी। तो ये चीजें मैंने फिलहाल दस बारह एपिसोड देख लिए हैं और मैंने अभी तक कोई ऐसा स्टार्टअप नहीं देखा जो काफी अजीब सा लगा हो देखने में, जैसा सीजन वन में मैंने काफी बार महसूस किया था। और इस बार स्टार्टअप्स में ना डाइवर्सिटी भी बहुत ज्यादा है। हेयर डाई के प्रोडक्ट भी हैं तो स्पोर्ट्स एकेडमी भी है, अरे आग बुझाने वाले प्रोडक्ट भी हैं और पूरन पोली भी बेची जा रही है, मेकअप के प्रोडक्ट्स भी आ रहे हैं और तमाम सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो देख के लगता है कि भाई अगर आप ढंग से देखने निकलो, सुबह से शाम तक अपने सारी चीजों को ट्रैक करो, आप कितने सारे प्रोडक्ट यूज कर रहे हो और हर एक चीज में एक बिजनेस बनाया जा सकता है। तीसरी चीज जो कई सारे लोग नेगेटिव कैटेगरी में रखते हैं बट मुझे लगता है पॉजिटिव बात है कि shark tank को थोड़ा ज्यादा इमोशनल बनाया जाता है, मेलोड्रामेटिक सा बनाया जाता है और स्टोरीज भी फाउंडर की ऐसे निकाल के बताई जाती है। मैं इसको पॉजिटिव इसलिए मानता हूं क्योंकि एक तो ये चीज टीवी पे आ रही है। भैया टीवी में जब तक आप मेलोड्रामा नहीं दिखाओगे, थोड़ा सा इमोशन नहीं डालोगे, लोग देखना ही नहीं पसंद करेंगे। और इसके साथ अगर आप वेस्टर्न कॉन्सेप्ट देखो एक बिजनेसमैन का, तो वो एक एकदम रूथलेस एंटरप्रेन्योर है जो सुबह से शाम तक बस ग्रोथ की बातें करता है, ब्लैक कॉफी पीता है, कोट पैंट में रहता है और उसके अंदर का इंसान तो मर ही चुका है, वो एक रोबोट है, मशीन है जो बस नंबर की बातें करता है। मगर यहाँ पर इस तरह की स्टोरीज दिखाते हैं जो फाउंडर के पीछे एक इंसान की बात करती हैं और वो कहीं ना कहीं लोगों को ह्यूमन लेवल पे जाके टच करती है। अरे ऐसे ही थोड़ी जब फ्लैट हेड वाली स्टोरी आई थी उसके बाद से ट्विटर, लिंक्डइन, हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उनकी ही स्टोरी चल रही थी और मेरे हिसाब से इसके बाद उनकी काफी ज्यादा सेल भी बढ़ी होगी। तो बिजनेस जैसे सॉर्ट ऑफ इमोशनलेस टॉपिक में ह्यूमन एंगल ढूंढ के निकालना मुझे एक पॉजिटिव पॉइंट लगता है। हाँ, ये बात अलग है कि इसका कंपोनेंट कम रखा जाए तो ही बेटर है, वरना फिर डांसिंग सिंगिंग शोज में और इसमें ज्यादा अंतर रह ही नहीं जाएगा। अभी अच्छी अच्छी बातें कर ली तो थोड़ी बुरी बातें भी सुन लो। सबसे पहली बात मुझे लगती है कि shark tank का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है कि भैया यहाँ पे लोग फंडिंग उठाने आ रहे हैं, तो फंडिंग पे ऐसा फोकस जाता है लोगों का कि आप कितना बड़ा बिजनेस भी बना लो, लेकिन अगर आपने अभी तक फंडिंग नहीं उठाई तो आपने क्या ही बिजनेस बनाया है। क्योंकि जोहो और जीरोधा जैसी सक्सेस स्टोरीज इस फंडिंग की अंधी रेस में इग्नोर हो जाती हैं। ऐसे बिजनेसेस जो बूटस्ट्रैप्ड हैं, बूटस्ट्रैप्ड मतलब अपने पैसे से खड़े किया हुआ बिजनेस, उसको लोग कहते हैं ये तो ज्यादा ग्लैमरस नहीं है, अरे फंडिंग उठाओ, वीसी का पैसा लगाओ, उसको जलाओ, तब मजा आएगा। ये चीज थोड़ी सी गलत है क्योंकि फंडिंग सब कुछ नहीं है, प्रॉफिटेबिलिटी जरूरी है किसी भी बिजनेस को एक लॉन्ग टर्म में अच्छे से सस्टेन करने के लिए। क्योंकि बहुत सारी ऐसी कंपनीज आती हैं जो एकदम सुपरस्टार बन जाती है, फंडिंग का पैसा जलाती है, पॉपुलर होती है और उसके बाद प्रॉफिट ना होने की वजह से उन्हें बंद भी होना पड़ता है। तो ये फंडिंग की अंधी दौड़ लोगों को एक थोड़े से डेंजरस डायरेक्शन में पुश कर सकती है। तो दूसरा नेगेटिव पॉइंट है कि भैया लॉसेस पर ज्यादा लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं। देखो shark tank की हर कहानी में शार्क्स ये बोल देते हैं कि अरे आपकी कंपनी ने ज्यादा प्रॉफिट नहीं बनाया, आपका ग्रॉस मार्जिन कितना है, नेट मार्जिन कितना है, ज्यादा नहीं है तो भाई ज्यादा पैसे नहीं देंगे। लेकिन जितने शार्क्स वहां पर बैठे हैं उसमें ज्यादातर लोगों की कंपनीज आज लॉसेस में है और एक दो लाख रुपए के लॉसेस नहीं है, ये करोड़ों के लॉसेस हैं और लगातार बढ़ रहे हैं, क्योंकि ये लोग भी इन्वेस्टर्स का पैसा लगा के मार्केटिंग में खूब स्पेंड करके अपनी कंपनी की वैल्यूएशन तो बढ़ा रहे हैं, लेकिन प्रॉफिट मार्जिन पर इनका भी ध्यान नहीं है। जिस चीज पर ये लोगों को जज कर रहे हैं वो चीज इनके पास ऑलरेडी एग्जिस्ट नहीं करती है और इस चीज पर बहुत कम लोग हैं जिन्होंने पॉइंट आउट किया है। तो I think अगर शार्क्स को चेंज करने का ही ट्रेंड चल रहा है तो दो चार ऐसे शार्क्स भी लेकर आओ जिन्होंने प्रॉफिट वाला बिजनेस बनाया है और वो अपनी थोड़ी स्टोरी शेयर करें, थोड़ा एक्सपीरियंस शेयर करें, ताकि उसकी तरफ भी ध्यान आकर्षित किया जा सके। और तीसरी नेगेटिव चीज जो I am not sure आप लोग नेगेटिव मानोगे या पॉजिटिव, बट ashneer grover की एब्सेंस क्लियरली शो में फील हो रही है। देखो पहले सीजन में जितने वायरल डायलॉग निकले थे शो से वो ashneer grover के डायलॉग ही थे। अब उसको आप टॉक्सिक भी मान सकते हो और एंटरटेनिंग भी मान सकते हो। उसके अलावा ashneer grover की पर्सनल लाइफ में या उनके बिजनेस में जो कुछ हुआ वो सारी चीजें एक साइड, लेकिन भैया फर्स्ट सीजन में उनकी प्रेजेंस क्लियरली फील होती थी और देखने में एक एंटरटेनमेंट कोशेंट भी बढ़ जाता था, एक टेंशन आती थी और ऐसा लगता था कोई बंदा खुले दिल से साफ-साफ मुंह पे कह दे रहा है शार्क्स के। अभी वो चीज मिसिंग है ऑल्दो अनुपम मित्तल की बातें थोड़ी सी मुझे ऑनेस्ट लगती है और वो देख के जेन्युइनली मजा आता है। फिलहाल इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। For more such videos subscribe.